स्टूडेंट, चाहे आप क्लास टेंथ में हो या क्लास ट्वेल्थ में हो, किसी भी क्लास में, या आप कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कंपटीशन, जहाँ कहीं पर भी आपको hindi sahitya ka vikas के बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, वहाँ आपको ये काम आएगा। और आज आपको हम इसका कार्यक्रम, इसका टाइमिंग हम अच्छी तरीके से संक्षेप में पूरा हम डिटेल बता देंगे। संक्षेप को कहने का मतलब हम टोटल काल जो है उसको समझाते जाएंगे और इनके जो लेखक हैं उसको हम नेक्स्ट पार्ट में बनाएंगे कि हर एक काल में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेखक हैं। इसको हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर भी समझा सकते थे, बट वहाँ पर सभी लोगों को देखने में समझने में पता नहीं क्यों दिक्कत हो रही है, तो मैं बोर्ड पर बताने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। अब आप समझिए, हिंदी साहित्य का जो विकास है, मतलब इतिहास इसका जो है कैसे स्टार्ट हुआ और कहाँ से स्टार्ट हुआ, पहले इसको जानते हैं। बहुत जगह से स्टार्ट हुआ है, बहुत सारे तर्क देने वाले, बहुत सारे जो विद्वान रहे वो अलग-अलग तरीके से दिए। तो इसमें हमारे जो काल होते हैं आपको पता है कि सबसे पहले अगर हम चलते हैं तो हमारा आता है आदिकाल। कौन सा काल आता है इसका? जो हमारा सबसे पहले काल आता है वो आता है हमारा आदिकाल। एकदम पक अच्छी तरीके से नज़र डालिएगा क्योंकि इसको हम अच्छी तरीके से आज हम ख़त्म कर दें। आदिकाल, आदिकाल का जो दूसरा नाम होता है उसको हम वीरगाथा काल कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? वीरगाथा काल, वीरगाथा काल, ठीक है, इसका हमारा सेकंड नाम है। फिर आदिकाल के बाद जो हमारा काल आता है वो आता है मध्यकाल। क्या आता है? मध्यकाल। इसके बाद जो हमारा आता है मध्यकाल आता है। कौन सा काल आता है? मध्यकाल, ठीक है। कौन सा काल आता है? मध्यकाल। तो <clears throat> मध्यकाल जो होता है उसमें भी आपका बहुत, कहने का मतलब मध्यकाल में हमारे दो तरह के मध्यकाल होते हैं, आपको पता होना चाहिए। इसमें हमारा मध्यकाल दो तरीके का होता है। एक आपका होता है पूर्व मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। क्या? उत्तर मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, दो प्रकार के इसमें होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद हमारा मध्यकाल के बाद जो आता है हमारा आता है वो आधुनिक काल। कौन सा काल आता है? वो हमारा आधुनिक काल आता है। आज आपको समझ में आके रहेगा पक्का, जिसको भी ये नहीं समझ में आता है hindi sahitya ka vikas ना, वो पूरा आज यहाँ पर समझ के जाएगा, पक्का समझ के जाएगा, ये मान के चलिएगा, ठीक है। आधुनिक काल, अब आधुनिक काल के बाद जो भी प्रोसेस होंगे वो अलग होंगे। एक बात यहाँ पर हम और बताना चाहते हैं, पूर्व मध्यकाल को, जो पूर्व मध्यकाल होता है इसी को हम भक्तिकाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भक्तिकाल, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको हम? भक्तिकाल। और भक्तिकाल के बाद जो उत्तर मध्यकाल होता है इसी को हम बोलते हैं रीतिकाल। क्या बोलते हैं इसी को हम? रीतिकाल, ठीक है, रीतिकाल। आधुनिक काल को ही हम गद्य का काल कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? गद्य काल, ठीक। सभी का हो गया काम।
ओके, चार स्टेप में, तीन, मेनली हम इसको तीन स्टेप में समझ रहे हैं, बात समझिएगा। आदिकाल फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया हमारा मध्यकाल, और उसके बाद हमारा तीसरा हो गया आधुनिक काल। देखिए बहुत सारे लोगों ने इसको चार प्रकार से डिवाइड किया, चार प्रकार यही होगा क्योंकि आप इसमें नज़र डालिए, एक बार इसमें नज़र डालिए, एक आपका ये हो गया, दूसरा आपका ये हो गया, मतलब मध्यकाल हमारा दो पार्ट में बढ़ जाता है, पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। इस तरीके से इसको एक ही हो गया, दो तीन, इसमें दो हो गया तो तीन चार हो जाते हैं, कितने हो जाते हैं? चार। पर आपको इसको समझना है कि ये मध्यकाल के अंदर होता है, ये कहाँ पर होता है? मध्यकाल के अंदर होता है। अब इनका जो होता है टाइमिंग जो होता है, इसमें सभी कई लोगों ने कई तरीके से समय बताया और मैं दो तीन तरीके से बताऊंगा। रामचंद्र शुक्ल ने इसका टाइमिंग अलग दिया है, उसके बाद हजारी प्रसाद द्विवेदी ने उनका टाइमिंग अलग दिया है, और जो हमारा आधुनिक जो हमारे हिंदी साहित्य है जो अभी का काम करता है वो हमारा अलग है। तो तीनों के यहाँ पर हम एक बार टाइमिंग दिखा देते हैं, उसके बाद इन सब का पार्टीशन करते हैं। विस्तार से नहीं समझाएंगे पर संक्षेप में ऐसे समझ जाएंगे, आज आप भूलेंगे नहीं, पक्का मान के चलिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर चलते हैं, इसको हम पार्टीशन कर देते हैं, ये हो गया। इसके बाद यहाँ पर हम आपको रामचंद्र शुक्ल के द्वारा बताएंगे, इसको हम किसके द्वारा, यहाँ पर हम हेडिंग डाल देते हैं, ये हम बताएंगे रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, ठीक है। इसके बाद जो होगा हमारा हजारी प्रसाद के द्वारा होगा, किसके द्वारा? हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये हो गया। और इसके बाद जो होगा हमारा वो होगा आपका <clears throat> आदर्श वर्गीकरण, जिसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसको हम? आदर्श वर्गीकरण, ठीक। ये हमने इसको पार्टीशन कर लिया, इसको हमने पार्टीशन कर लिया, ठीक है, यहाँ तक। अब इनको हम कालों का वर्णन करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं, और सभी का सेंटर आपको दिख रहा होगा, सभी का सेंटर आपको दिख रहा होगा, अगर देखा जाए तो सीध सीध पे है, कोई दिक्कत नहीं है, वैसे सबको समझ में आ जाएगा। रामचंद्र से रामचंद्र शुक्ल जो इसका वर्गीकरण किए थे, उन्होंने अपना एक अलग टाइमिंग बनाया था कि जो आदिकाल होता है, आदिकाल का उन्होंने क्या दिया था, उसने संवत के हिसाब से बनाया था, और उनका काल जो था वो था हमारा कितना, एक हज़ार पचास से लेकर के एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक, दिमाग में रखिएगा।
एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर तक ये था। अब ये तेरह सौ पचहत्तर से मतलब यहाँ ये हो गया तो तेरह सौ पचहत्तर से हमारा मध्यकाल स्टार्ट होगा, मध्यकाल स्टार्ट होगा, मध्यकाल तेरह सौ पचहत्तर से। अब तेरह सौ पचहत्तर में मध्यकाल में दो मध्यकाल हैं, एक ये है एक ये है। तो कहने का मतलब आप अगर समझें तो ये हो जाता है तेरह सौ पचहत्तर से ये चलेगा तो कहाँ तक चलेगा, ये चलेगा सत्रह सौ तक। कितना चलेगा, सत्रह सौ तक। और एकदम करेक्ट जो हमारा जो हमारा आदर्श वर्गीकरण है उसको हम याद करवा के रहेंगे, आप याद भी कर जाएंगे, पक्का वीडियो देखिएगा। हिंदी का आप विकास जो है आपका जो एक नंबर दो नंबर आपको मिलने वाले हैं यहाँ से मिल के रहेंगे, उसको हम उसमें इस, इस काल के हम रचनाकार, फेमस रचनाकार, सभी में एक दो रचनाकार तीन रचनाकार फेमस जो है जो आपकी परीक्षा में डायरेक्ट पूछे जाएंगे उनको हम लिखवाएंगे और उसके साथ साथ उनका हम कहने का मतलब रचना भी लिखवा देंगे जो आपको डायरेक्ट परीक्षा में जो भी आपके अंक आएंगे वो फंस के रहेंगे। दो तीन दिन में ये वीडियो ख़त्म हो जाएगा, आप ज़रूर समझ जाएंगे। तो उत्तर मध्यकाल अब ये सत्रह सौ से है तो इसका मतलब सत्रह सौ से ये स्टार्ट हो जाएगा और इसका जो चलेगा ये चलेगा उन्नीस सौ तक। कितने तक, उन्नीस सौ तक, ठीक है, ये हो गया। आधुनिक काल जो होता है वो गद्य काल जो होता है वो उन्नीस सौ से अब तक चलेगा, उन्नीस सौ से अब तक। बात समझ में आई ये। अब हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कह रहे हैं ये ग्यारह मतलब एक एक हज़ार पचास से स्टार्ट हो रहे हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी बोलते हैं ये सीधे सीधा वो बोल देते हैं कि दसवीं से। क्या अब दसवीं सब समझ सकते हैं क्या है ये, ये आपका एक शताब्दी होता है। तो दसवीं शताब्दी से सीधा दसवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी तक, कहाँ तक, चौदहवीं शताब्दी तक, चौदहवीं शताब्दी लिख दे रहे हैं तक। बात समझ गए ना, दसवीं से लेकर के चौदहवीं शताब्दी तक ये हो गए इनमें का, ठीक है। उसके बाद आपका अब चौदहवीं तक ये हो गया तो चौदहवीं शताब्दी से ये हो जाता है, चौदहवीं से लेकर के कहाँ तक ये हो जाता है, ये सोलहवीं तक हो जाता है। कहाँ तक, सोलहवीं तक, ठीक है। उसके बाद ये सोलहवीं तक हो गया तो ये सोलहवीं से हो जाएगा कहाँ तक, उन्नीसवीं तक। अब उन्नीसवीं से ये हो जाएगा अब तक। इनके बोलने का एक तरीका अलग है, इनका बोलने का अलग तरीका है। ये हमारा अगर विक्रम संवत और ये हमारा इस शताब्दी के रूप में गणना कर रहे हैं। अब जो चलने वाला है आदर्श वर्गीकरण जो चलने वाला है ना, वही आपका ईस्वी में रहेगा। किस में रहेगा, ईस्वी में रहेगा, जो कि आपको पता है कि ये ही चलने वाला है और इसी को हम यहाँ पर हिंदी साहित्य का आदर्श वर्गीकरण मानते हैं। इन सबको हम छोड़ के चलते हैं, परंतु जो आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जब पूछा जाता है तो पूछा जाता है कि भक्ति काल का जो जीवन, जो भक्ति काल का जो काल है उनका टाइमिंग जो है, काल कालक्रम जो है वो रामचंद्र शुक्ल के हिसाब से बताइए। तो रामचंद्र को शुक्ल के हिसाब से भक्तिकाल का जीवन काल ये है तेरह सौ पचहत्तर से लेकर के सत्रह सौ। अब इन सबको एवरेज में आप लेके चल सकते हैं, अगर आप आदर्श वर्गीकरण याद कर लेंगे तो इनको अपने आप पकड़ लेंगे, पक्का पकड़ लेंगे। अभी देखिए आदर्श वर्गीकरण जो होता है वो सीधा सीधा हिसाब करता है। वो बोल क्या रहा है कि आप एक हज़ार से चलो, एक हज़ार ईस्वी से कहाँ तक, तेरह सौ पचास ईस्वी तक। बात समझ में आई? ठीक है, एक हज़ार से चलो यानी दस सौ से स्टार्ट करो तेरह सौ पचास तक। सीधा सीधा हिसाब कि यहाँ पर साढ़े तीन सौ साल तक चल रहा है हमारा आदिकाल। और उसके बाद आता है तीन सौ पचास से स्टार्ट हो रहा है जो हमारा मध्यकाल है, ये तीन सौ पचास से स्टार्ट हो रहा है, तीन सौ पचास से कहाँ तक, ये अठारह सौ पचास तक, अठारह सौ पचास तक पूरा चलेगा। ये कहाँ इतना चलेगा अठारह सौ पचास तक, जो कि इसमें दो पार्टीशन होंगे, इसमें आपके दो सौ पार्ट, दो पार्टीशन होंगे। दोनों पार्टीशन कुछ इस तरीके से होंगे कि पहले भक्ति काल आएगा तेरह सौ पचास ईस्वी से ये चलेगा सोलह सौ पचास ईस्वी तक, और ये चलेगा आपका सोलह सौ पचास से सीधा अठारह सौ पचास तक। ठीक है, समझ गए बात को, एकदम यार याद हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद जो हमारा चल रहा है आधुनिक काल जो चल रहा है, आधुनिक काल ये हमारा चलेगा अठारह सौ पचास से अब तक। ठीक, बात समझ में आई, मोटा मोटा हिसाब पता हो गया। अब रही बात, हम बोल रहे थे कि आपको केवल यही याद करना है और कुछ भी नहीं याद करना है, तो देखिए कैसे पकड़ेंगे। जब आपको पूछा जा रहा है रामचंद्र शुक्ल के द्वारा, तो आप इतना मान के चलिए जो आदर्श वर्गीकरण होता है बस इसके दो दस बीस साल पचास साल के फर्क करेगा, इतना नहीं है कि दो तीन सौ साल का फर्क पड़ेगा। तो रामचंद्र शुक्ल द्वारा पूछा जा रहा है भक्तिकाल, तो इसका भक्तिकाल कितना है, इसका भक्तिकाल अगर हम नज़र डाल रहे हैं तो हमारा तेरह सौ पचास से स्टार्ट हो रहा है, तो तेरह सौ पचास से स्टार्ट मतलब इसका मतलब तेरह सौ पचास के इर्द गिर्द ही रहेगा। तो देख लीजिए ना, तेरह सौ पचहत्तर तो है, पकड़ लेंगे आप। तो आपको केवल ये वाला learn करना है और इसको एकदम इजी इजी हिसाब है। देखिए ये बेचारे चल रहे हैं जो आदिकाल वाले हैं, ये चल रहे हैं साढ़े तीन सौ साल, साढ़े तीन सौ वर्ष ये चल रहे हैं, ठीक है। और ये चल रहे हैं टोटल मिलाकर पाँच सौ वर्ष। कितने वर्ष? पाँच सौ वर्ष चल रहे हैं। कौन? मध्यकाल जो है पाँच सौ वर्ष पूरा चल रहा है। और पाँच सौ वर्षों में अगर देखा जाए तो ये चल रहा है तीन सौ वर्ष, ये चल रहा है आपका तीन सौ वर्ष, और ये चल रहा है दो सौ वर्ष। कितना चल रहा है? दो सौ वर्ष। उसके बाद ये तो अभी तक ही चल रहा है, तो कोई इसकी गणना ही नहीं है, क्योंकि अठारह सौ पचास से चल रहा है, मतलब उन्नीस सौ बाद टोटल अभी चल ही रहा है। इसका सीधा सीधा हिसाब पता कर सकते हैं आप, एकदम करेक्ट, एकदम दिमाग लगाइए। आपके हम चलते हैं पहले तीन काल मेन मेन। पहला काल कौन सा हो गया? पहला काल कौन सा? आप कैसे याद करेंगे कि हमें सर नाम भूल जाते हैं। आदिमानव के ज़माने के, आदिमानव ज़माने बहुत पुराने ज़माने, तो आदिमानव के ज़माने से आदिकाल मतलब बहुत पिछला काल होगा जो आदिकाल होगा। अब आपको पता चले आदिकाल जो होगा आपका पुराने ज़माने चलेगा, तो आदिकाल पुराने ज़माने। अब आदिकाल के बाद जो अभी काल चल रहा है उसको आधुनिक काल में बोलते हैं ना, मॉडर्न युग आ गया है, मॉडर्न ज़माना आ गया है, आधुनिक काल आ गया है, बोलते हैं ना आधुनिक, आधुनिकता। आधुनिक मतलब होता है नया वर्तमान जो चल रहा है अभी। तो आधुनिक पहले हो गया आदिकाल, आदिमानव के ज़माने की बात आदिकाल, आधुनिक अभी के ज़माने के बाद आधुनिक काल, और बीच में जो हो गया मध्यकाल। मध्य मतलब बीच में, बात यार समझ गए। तीन गोलियां रखो, आधुनिक काल जो है अभी को बोलेंगे, मतलब आदिकाल आधुनिक काल, आदिकाल आधुनिक काल, बीच में मध्यकाल, आदिकाल आधुनिक काल, बीच में मध्यकाल, आदिकाल आधुनिक काल, बीच में मध्यकाल। मध्यकाल दो टाइप, मध्यकाल दो टाइप, भक्तिकाल रीतिकाल, भक्तिकाल रीतिकाल। इसलिए इसको अब रही बात आदिकाल, आदिकाल साढ़े तीन सौ वर्ष, आदिकाल साढ़े तीन सौ वर्ष, एक हज़ार से स्टार्ट होगा, मतलब दस सौ से स्टार्ट होगा तेरह सौ पचास, एक हज़ार दस सौ से स्टार्ट होगा तेरह सौ पचास, बात समझ गए ना। साढ़े तीन सौ साल दिमाग में बैठे, पहले साढ़े तीन सौ, उसके बाद पाँच सौ, पाँच सौ में बांटेंगे तीन सौ, फिर दो सौ, तीन सौ, फिर दो सौ, दिमाग बैठ जाएगा। दस सौ पचास, सॉरी दस सौ से स्टार्ट करेंगे तो तेरह सौ पचास तक चलेगा हमारा कौन सा आदिकाल। आदिकाल के बाद आ जाता है, अब रही बात इनमें जो लेखक है ना, जो रचनाएं हुई हैं फेमस फेमस, उसको हम अगले पार्ट में लेकर आएंगे बहुत इजी तरीके से। इसको हम ऐसे सजे धजे रहने देंगे, कल इसका वीडियो बना देंगे, उसको भी आप समझ लेंगे। इसमें जो फेमस रचनाएं हैं, फेमस जो लेखक हैं, आपको यहाँ से भी क्वेश्चन फंस जाएगा डायरेक्ट। उसके बाद हम अलग अलग कवि की रचनाएँ लिखा देंगे, बस आपका हो जाएगा काम। तो ठीक है, तो हमारा पहुँचे कहाँ तक, आदिकाल। आदिकाल हमको पता हो गया कि दस सौ से लेकर के तेरह सौ पचास तक चलेगा। अब आ गया हम मध्यकाल में। मध्यकाल पता है पाँच सौ वर्षों तक चलेगा, तो यानी तेरह सौ पचास से चलेगा, तेरह सौ पचास में पाँच, तेरह पाँच अठारह यानी अठारह सौ पचास, तेरह पाँच अठारह मतलब अठारह सौ पचास, तेरह सौ पचास से अठारह सौ पचास में दो दो पार्ट में टूटेंगे, एक चलेगा आपका भक्तिकाल, दूसरा चलेगा रीतिकाल। भक्तिकाल का नाम जो देते हैं क्योंकि वो स्टार्ट हो रहा है पहले, पूर्व माने पहला होता है, पहले से हो रहा है तो पूर्व काल, और जब वो उतर रहा है यानी उतराहट उसकी आ रही है, वो उतर रहा है जिसको बोलते हैं उत्तर देना, तो उत्तर रहा है तो उत्तर काल। तो उत्तर मध्यकाल, पूर्व मध्य, पूर्व काल, जो पूर्व मध्यकाल होता है मतलब पहले का, जब आप कोई चीज़ एंट्री कर रहे हैं तो पहले स्टार्ट कर रहे हैं तो पूर्व मध्यकाल, पूर्व मध्यकाल। उसके बाद जब उतराहट आ रही है, उसका उतरने का तरीका आ रहा है, मतलब लास्ट खत्म हो रहा है, तो उसको उत्तर मध्यकाल। मतलब मध्यकाल के दो पार्ट, मध्यकाल के दो पार्ट, पूर्व मध्यकाल मतलब भक्तिकाल, उसके बाद उत्तर मध्यकाल मतलब रीतिकाल। अब हमें पता था कि अठारह तेरह सौ पचास से स्टार्ट होना है और पाँच सौ साल उसमें ऐड करते हैं अठारह सौ पचास तक चलेगा। तो तेरह सौ पचास में अगर आप तीन सौ ऐड करेंगे तो तेरह तीन सोलह, मतलब सोलह सौ पचास तक, तेरह सौ पचास से लेकर के सोलह सौ पचास तक आप देखते रहिएगा, सारी चीज़ें वहाँ से देखते रहिए, मैच कराते हैं। तेरह सौ पचास से लेकर के सोलह सौ पचास तक यानी कि आपका भक्तिकाल, भक्तिकाल के बाद रीतिकाल आता है, रीतिकाल आपका आ जाता है तेरह सौ बाद सोलह सौ, सोलह सौ पचास के बाद अठारह, दो सौ के बाद दो सौ साल का, ठीक है, दो सौ साल का अंतर डालेंगे तो पता है ना, तो आपका हो जाएगा कितना, सोलह सौ पचास, सोलह दो अठारह, अठारह सौ पचास कंप्लीट। आप पहुंच जाते हैं आ, आ, आधुनिक काल। आधुनिक काल जो है अठारह सौ पचास से स्टार्ट होगा और अब तक चलेगा। अब आधुनिक काल में जो पार्टीशन होंगे उसको हम बता देते हैं और धीरे धीरे करके एक एक चीज़ समझ जाइएगा। देखिए यहाँ पर आपका <coughs> जो आधुनिक काल होता है इसको अगर हम देखें तो <coughs> ये आधुनिक काल को अब तक जो है इसकी रचनाएं में हम अलग-अलग बांटते हैं, थोड़ा सा अलग-अलग होगा। सबसे पहले इसमें जो आता है, आता है भारतेंदु युग। कौन सा आता है? पहला पार्ट आता है भारतेंदु युग। कौन सा युग? भारतेंदु युग, पहला भारतेंदु युग, ठीक है। और इसके बाद दूसरा आता है कौन सा? दूसरा जो आता है भारतेंदु युग के बाद वो आता है आपका द्विवेदी युग। कौन सा युग आता है? द्विवेदी युग, ठीक है, द्विवेदी युग। कौन सा आता है? द्विवेदी युग। द्विवेदी युग के बाद आता है तीसरा आपका, तीसरा जो आता है आपका छायावादी युग। कौन सा? छायावादी युग, ठीक, ये हो गया। उसके बाद आपका चौथा जो आता है, चौथा जो आता है इसको हम यहीं से जो बोलते हैं, अब हम इसको बोल देते हैं छायावादोत्तर युग। छाया अब रही बात इन सब का नाम अलग अलग। भारतेंदु युग को जो बोलते हैं, भारतेंदु युग को बोलते हैं इसको पुनर्जागरण काल। क्या इसको हम बोलते हैं? पुनर्जागरण काल। और पुनर् पहले पुनर्जागरण, पहले पुनर्जागरण होगा, मतलब शुरुआत हो रहा है, जागरण का जो है शुरुआत हो रहा है। परंतु, परंतु यहाँ पर जागरण हो गया, यहाँ पर जो है आपका द्विवेदी युग में जागरण हो गया। इसको हम पुनर्जागरण काल यानी जागरण काल कहते हैं। क्या? इसको हम जागरण काल कहते हैं, नवजागरण काल जिसको बोलते हैं। तो हम इसको नवजागरण काल, पुनर्जागरण काल, कुछ भी इसका नाम हम दे सकते हैं। इसके बाद जो हमारा ये नाम हो जाता है, इसका हो जाता है जागरण सुधार, जागरण सुधार काल।
बात समझ में आई? पुनर्जागरण काल मतलब नवजागरण काल, पुनर्जागरण काल यानी जागरण काल यानी नवजागरण काल, जैसे भी इसको नाम समझे। लेकिन यहाँ पर जो है जागरण होने के बाद उसका सुधार होगा, तो जागरण सुधार काल। फिर छायावादी युग आ जाता है। छायावादी युग जो आ जाता है तो छायावादी युग को हम एक नाम दे सकते हैं शुक्ल युग। क्या नाम दे सकते हैं? शुक्ल युग। और शुक्ल युग अगर ये है, ये छायावादी के साथ छायावादोत्तर बना, तो इसको हम शुक्ल युग के साथ हम शुक्लोत्तर बनाएंगे। क्या बनाएंगे? शुक्ल, शुक्लोत्तर, शुक्लो, शुक्लोत्तर, शुक्लोत्तर युग। थोड़ा गलत लिख दिया, शुक्लोत्तर युग लिखना था, चलिए उसे मिटा देंगे, ये हो गया, ठीक है। अब बात फंस रही है यहाँ, मेन मेन हमने चला, यहाँ तक चार हमने मेन मेन चला। इसमें पार्टीशन जो होगा, इसमें, इसमें सबसे पहला पार्ट जो होगा, इसमें जो सबसे पहला पार्ट होगा छायावादोत्तर युग में जो हमारा पहला पार्ट होगा वो होगा, सीधी सीधी बोले तो ये प्रगतिवाद। क्या होगा? प्रगतिवाद। दूसरा जो होगा, दूसरा, दूसरा हमारा जो होगा वो प्रयोगवाद। क्या होगा? प्रयोगवाद। क्या होगा? प्रयोगवाद काल, प्रगतिवाद काल, प्रयोगवाद काल। तीसरा जो होगा हमारा नवलेखन, जिसको नई कविता बोलते हैं, नवलेखन काल, ठीक, ओके। अब रही बात इन सब का टाइमिंग अगर देखते हैं तो इन सब का टाइम यहाँ लिखूँ यहाँ लिखूँ, बात एक ही है। मैं यहाँ पर अगर लिख देता हूँ कोई दिक्कत नहीं। जैसे देखिए पुनर्जागरण काल का जो टाइमिंग होता है, अब यहाँ पर देखिए 1850 से तो ये स्टार्ट होगा। आपको पता है कि भारतेंदु युग जो होगा वो 1850 के बाद ही स्टार्ट होगा। तो ये 1850 से कहाँ तक चलेगा इसको देखना, ये 1850 से जो चलने वाला है ये चलेगा 1850 ईस्वी से लेकर के 1900 तक। कितना? 1900 ईस्वी तक, केवल 50 साल का, केवल 50 साल तक का ये गैपिंग है। तो इसको आप कर लेंगे। उसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर जागरण सुधार काल में, यानी द्विवेदी युग में। अगर हम द्विवेदी युग की चर्चा करते हैं तो 1900 से स्टार्ट होगा, 1900 ईस्वी से स्टार्ट होगा, ये 1920 ईस्वी तक चलेगा, 1920 ईस्वी तक, ओके, 1920 ईस्वी तक। फिर आ जाता है छायावादी युग। छायावादी युग जो आ जाता है इसको हम यहाँ 1920 ख़त्म हो रहा है ना, तो 1920 से स्टार्ट करेंगे, 1920 ईस्वी से स्टार्ट करेंगे तो ये चलेगा आपका 1920 से लेकर के 1936, 1936 ईस्वी तक, ये हो गया।
1936 ईस्वी से फिर आपका ये स्टार्ट होगा प्रगतिवाद। मतलब देखिए अब ये सन जो चल रहा है यानी छायावादोत्तर युग जो चल रहा है, अगर इसको हम नज़र डालें, इसको हम नज़र डालें तो ये हमारा चलने वाला यहाँ से 1936 से, कहाँ से? 1936 से, 1936 से अब तक, कितना? अब तक। और इसमें आपका पार्टीशन है, इसमें आपके पार्टीशन है, तो पार्टीशन का कालक्रम देख लीजिए, यानी 1936 से ये पहला काल है तो इसमें 1936 ईस्वी से स्टार्ट होगा, तो ये कहाँ तक चलेगा? 1936 से चलेगा आपका उन्नीस सौ तिरालीस तक। कितना? उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी तक। ये हो गया। प्रयोगवाद की चर्चा करते हैं तो उन्नीस सौ तिरालीस से स्टार्ट होगा, उन्नीस सौ तिरालीस से स्टार्ट होगा, तो ये कितना चलेगा? ये चलेगा उन्नीस सौ तिरपन तक। ये हो गया। उसके बाद आपका नवलेखन जो चलेगा उन्नीस सौ तिरपन से अब तक, ये हो गया। बात समझ में आई? बताइए, किसी को कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत नहीं? दिक्कत है। ये कार्यक्रम आपको हो गया। अब रही बात रामचंद्र शुक्ल वाले, हजारी प्रसाद द्विवेदी वाले का, आप चाहें तो इसको हम मिटा भी सकते हैं। मिटाने के बाद हम आपके और कार्य काल को हम नाम दे देते हैं, वैसे हम यहीं पर लिख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। देखिए भक्ति काल जो होता है, भक्ति काल का जो पार्टीशन होता है, अगर इसको हम करना चाहें तो यहाँ पर देखिए भक्ति काल का पार्टीशन होता है, इधर साइड कर देते हैं। ये भक्ति काल में दो पार्ट हो जाते हैं। कितने पार्ट? दो पार्ट हो जाते हैं। और दो पार्ट में आपका भक्ति काल में और रीतिकाल में ये जो पार्ट होते हैं इनको हम अलग तरीके से बता देते हैं। मान लीजिए यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर तो ऐसे आ जाएगा, यहाँ पर भी अगर लिखना चाहें तो लिख दे। और उसके बाद मान लीजिए, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। भक्ति काल की हम जो धाराएं होती हैं उसको हम लिखते हैं सबसे पहले आपकी भक्ति काल की सगुण और निर्गुण। क्या? सगुण और निर्गुण भक्ति काल की चर्चा करते हैं। ऐसा है, हम्म, क्या करें, चलिए इसको यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल वाला हम रफ कर देते हैं। क्या मतलब, हम्म, रफ कर देना। चलिए इसको हम ऐसे ऊपर छोड़ देते हैं जिससे कि यहाँ से पता चले कि ये आपका कुछ संत है। चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। यहाँ भक्ति काल को हम बना देते हैं कुछ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ से सबसे पहले इसमें चलता है सगुण भक्ति। क्या चलता है? सगुण भक्ति। फिर उसके बाद इसमें दूसरा जो चलता है वो चलता है आपका निर्गुण भक्ति। कौन चलता है? निर्गुण भक्ति।
निर्गुण भक्ति। देखिए इसमें पार्टीशन कर रहे हैं क्योंकि आपको पूरा पार्टीशन पता चल जाएगा। निर्गुण भक्ति हो गया, ओके। अब सगुण भक्ति में दो धाराएं होती हैं। क्या होती हैं? दो धाराएं। इसमें दो धाराएं होती हैं सगुण भक्ति में। एक होती है आपकी फर्स्ट जो होती है वो होती है रामाश्रयी। कौन सा? रामाश्रयी, रामाश्रयी शाखा, रामाश्रयी शाखा। और जो दूसरी होती है, दूसरी बोलते हैं इसको कृष्णाश्रयी धारा। कृष्णाश्रयी मतलब कृष्ण का आश्रय इसमें था, कृष्णाश्रयी शाखा। और निर्गुण में जो फर्स्ट थी वो थी आपका प्रेमाश्रयी। पहले प्रेमाश्रयी कहाँ से आ जाएगा? पहले तो आएगा ज्ञानाश्रयी, ज्ञानाश्रयी शाखा। और दूसरा जो आएगा वो आएगा प्रेमाश्रयी। ठीक, बात समझ में आई? समझ में आ गई। अब इसको भी हम रफ कर दें ताकि यहाँ पर कुछ चीज़ें लिख दें। अच्छा, अब इसमें इसका नाम अलग-अलग तरीके से और भी होते हैं। जो रामाश्रयी शाखा होती है और जो प्रेमाश्रयी शाखा होती है, कृष्णाश्रयी शाखा होती है, सभी के नाम और भी होते हैं। रामाश्रयी शाखा को हम बोलते हैं राम भक्ति काव्य धारा। क्या बोलते हैं? राम भक्ति काव्य धारा, राम भक्ति काव्य धारा। ये हो गया। कृष्ण भक्ति काव्य धारा, कृष्ण भक्ति काव्य धारा। ठीक। और उसके बाद आपका निर्गुण ज्ञानाश्रयी वाले में देखते हैं तो इसको बोलते हैं ज्ञानाश्रयी को, इसको संत काव्य धारा। ये हो गया। ये सूफी काव्य धारा, सूफी काव्य धारा, ये हो गया। ठीक। अब इसमें लगभग हम अगर देखें, मोटा मोटी हिसाब देखें तो सारे काल को हमने बता दिया है, सारे काल को हमने बता दिया है और दर्शा दिया है, उसमें आपको कोई दो राय नहीं है। ठीक है। इसमें कि अब बचता है रीतिकाल का, तो हम रीतिकाल को हम दो तीन पार्ट में यहाँ पर अलग तरीके से बना देते हैं। रीतिकाल का हम तीन पार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहला पार्ट, फिर यहाँ पर दूसरा पार्ट, फिर उसके बाद आपका तीसरा पार्ट। ठीक है, रीतिकाल वाले का। तो रीतिकाल वाले का सबसे पहले जो होता है वो होता है रीतिबद्ध। क्या होता है?
रीतिबद्ध क्या होता है? रीतिबद्ध होता है। हम्म, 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 रीतिबद्ध हो जाएगा, ठीक है। रीतिबद्ध के बाद आपका रीत मुक्त, रीत, चलिए ठीक है, रीतिबद्ध कवि, इसमें कवि जो होते हैं वही रीति मुक्ति कवि, नहीं सॉरी, रीतिबद्ध रीति सिद्धि कवि, फिर रीति मुक्ति कवि। तीन प्रकार के इसमें कवि हो गए, तीन प्रकार के इसमें कवि हो गए, ठीक। शायद अब इससे कुछ भी नहीं बचा है। अब इसको आपको याद करने का है, इसको स्क्रीनशॉट, इसका पीडीएफ अगर आप चाहेंगे तो हम टेलीग्राम चैनल पर दे देंगे। मेरे फेसबुक पेज को भी सब्सक्राइब करिए, मतलब फॉलो करिए, और हमारे चैनल को आप ज़रूर सपोर्ट करिए। जैसे जैसे आपका सपोर्ट है, देखिए सपोर्ट नहीं कोई करता तो फिर वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता, इसीलिए थोड़ा डिमोटिवेट हो जाते हैं कि कोई भी रिस्पॉन्स देना चाहिए, क्योंकि अगर हम एक ही वीडियो बनाएं तो एक ही वीडियो का रिस्पॉन्स आप कम से कम दें कि हाँ अच्छा बन रहा है, ताकि मैं दो वीडियो, तीन वीडियो, दस वीडियो लेकर के आऊँ। तो सारे सब्जेक्ट की लेकर आऊँ धीरे धीरे करके। यहाँ पर मैं हिंदी के जो कार्यक्रम था हम शायद उसको पूरी तरीके से बता दिए हैं, ठीक है। मतलब जो आदिकाल होता है उसको वीरगाथा काल कहा जाता है, और इसमें जो होता है किसी प्रकार के बहुत प्रकार के साहित्य थे, युग था, उसको हम छोड़ के चलते हैं। तो आदिकाल के बाद आता है मध्यकाल। मध्यकाल में दो पार्ट होते हैं जिसको हम बोलते हैं भक्तिकाल और रीतिकाल, मतलब उसका नाम पूर्व मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल। तो पूर्व मध्यकाल यानी भक्तिकाल, भक्तिकाल के भी हम पार्ट होते हैं जो सगुण भक्ति होते हैं, निर्गुण भक्ति। सगुण भक्ति में आपके होता है रामाश्रय शाखा यानी राम भक्ति धारा, और उसके बाद आपका होता है कृष्णाश्रय कृष्णाश्रय शाखा जो होता है कृष्ण भक्ति धारा। उसके बाद निर्गुण भक्ति होती है, निर्गुण भक्ति में आपके आते हैं ज्ञानाश्रय शाखा, ज्ञान बांटने वाले जो संत काव्य धारा जिसे कबीरदास जी हरे हैं, और उसके बाद प्रेमाश्रय शाखा सूफी काव्य धारा वाले जो सूफी कवि होते हैं। तो ये हो जाता है आपका केवल भक्तिकाल। रीतिकाल में होता है रीतबद्ध कवि, रीत सिद्ध कवि और रीत मुक्त कवि होते हैं। सभी के जो हमारे लेखक हैं उनको हम अलग किसी पार्ट में दे देंगे, एक एक करके धीरे धीरे करके। फिर आधुनिक काल जो आता है भारतेंदु युग आता है जिसको पुनर्जागरण काल कहा जाता है। उसके बाद द्विवेदी युग आता है जिसको जागरण सुधार काल कहा जाता है। और छायावादी युग को हम शुक्ल युग बोलते हैं। और छायावादी जब उतरने लगता है उसको शुक्लोत्तर बोलते हैं, यानी शुक्लो शुक्ल को शुक्लोत्तर, छायावादी को छायावोत्तर, छायावादोत्तर जो होता है। अब इसमें हमें पार्ट मिलने मिलते हैं, जिसका पहला पार्ट होता है प्रगतिवाद काल। उसके बाद पहले प्रगति होगी, प्रगति होने के बाद प्रयोग होगा, प्रगति होगी, लोगों का पहले प्रगति होगा, प्रगति होने के बाद प्रयोग होगा, प्रगतिवाद काल, प्रगतिवाद काल के बाद प्रयोगवाद काल, प्रयोगवाद काल के बाद नव नवल कविता जो आ जाती है, नवलेखन वाली कविता, इस तरीके से। और शासन मतलब सभी का कार्यक्रम जो है यहाँ तक 1850 से चला था। एक बार इसको अगर पूरी तरीके से देखते हैं तो यहाँ पर आपको पता चल रहा है कि जो हमारा सबसे पहला काल है, यानी कि आपको पता चलता है आदिकाल। आदिकाल जो होता है वो एक हज़ार से स्टार्ट हो, यानी दस सौ स्टार्ट तो तेरह सौ पचास तक। अब ये ख़त्म हो जाएगा, आदिकाल के बाद आएगा मध्यकाल। मध्यकाल में दो पार्ट होंगे और उनको पता है कि आपको 500 वर्ष तक चलना है, तो वहाँ पर अगर हम 1350 से चलते हैं तो 1650, फिर 1650 से 1850, एकदम ईजी पहुँच जाते हैं हम कहाँ पर, आधुनिक काल पर। आधुनिक काल चलता है 1850 से लेकर के अब तक, जिसमें बहुत सारे पार्ट होंगे। सबसे पहला पार्ट अगर हम समझते हैं तो हमारा भारतेंदु युग होगा। भारतेंदु युग जिसको बोलते हैं हम नवजागरण काल यानी पुनर्जागरण काल, जिसका काल होता है जो 1850 से चलेगा केवल 50 साल यानी 1900 तक चलेगा। उसके बाद आ जाता है आपका द्विवेदी युग। द्विवेदी युग को हम बोलते हैं क्या, जागरण सुधार काल। जागरण सुधार काल जो होता है हमारा वहाँ 1900 आ, से स्टार्ट होगा, यहाँ 1900 तक था ना, तो 1900 स्टार्ट होगा केवल 1920 तक, मतलब 20 साल तक। उसके बाद आ जाता है आपका छायावादी युग, जिसको बोलते हैं शुक्ल युग। अब हम छायावादी युग को जो हम इसका हम काल देखते हैं तो हमारा हो जाता है 1920 से केवल 1936, 16 साल तक। अब छायावादी युग को हम शुक्ल युग बोले हैं तो छायावादी उत्तर युग आ जाएगा तो शुक्लोत्तर युग आ जाएगा, दोनों का हम केवल उत्तर मतलब उतराई आ गया उसका। तो यहाँ पर हमारा जो उसका काल होगा यानी कि आपका 1936 से स्टार्ट होगा अब तक, जिसको प्रगति काल आ जाता है, प्रयोग आ जाता है, पहले प्रगति फिर प्रयोग फिर उसके बाद नवलेखन। प्रगति काल देखेंगे तो 1936 से चलेगा तिरालीस तक, और फिर वो तिरालीस से चलेगा आपका तिरपन तक, एकदम ईजी है, फिर तिरपन से चलेगा अब तक। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना है, और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। नीचे डिस्क्रिप्शन में इतनी प्लेलिस्ट है सारे सब्जेक्ट की, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिस्ट है, एक बार देखिएगा। और इसका जो हमारा सेकंड पार्ट है उसमें लेखक हम बताएंगे, इसी को हम ऐसे पड़े रहने देंगे, इसमें हम लेखक ऐड करके बता देंगे, सारे लेखक भी आप करेक्ट कर जाएंगे किसमें कौन से शासन काल में किस किस काल में कौन से लेखक आए थे। इंपॉर्टेंट लेखक लिखेंगे, बहुत सारे लेखक नहीं लिखेंगे, जो जो इंपॉर्टेंट हैं। तो पक्का वीडियो जरूर देखिएगा, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब तभी करना। लेकिन एक बात और बता देते हैं, थर्ड पार्ट जो इसका बनेगा उसमें हम सारे लेखक के इंपॉर्टेंट रचना लिखवाएंगे जो आपके एग्जाम में आते हैं। बस आपका यहीं से काम हो जाएगा, जिस भी एग्जाम को देना चाहेंगे तो आप क्रैक कर जाएंगे। एक बार ज़रूर नज़र डाल लीजिएगा, सारे कंपटीशन में भी आपको ये काम आने वाला है आगे चल के। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ दे सकते हैं, वहीं पर सारा पीडीएफ देते हैं। और साथ ही साथ हमारे फेसबुक चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और सॉरी फॉलो करिए, सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में एक बार विजिट करिए, सपोर्ट करिए, क्योंकि आपका सपोर्ट रहेगा तभी। देखिए जैसा भी सपोर्ट रहेगा तो अच्छी अच्छी वीडियो लगे, लेकिन आपका अगर सपोर्ट नहीं रहता तो मैं क्या करूँ। कोई देखिए डिमोटिवेशन हो जाता है अपने अंदर, क्या होता है अगर कोई सपोर्ट नहीं करता है ना, इसीलिए वीडियो डालने में थोड़ा प्रॉब्लम हो जाती है। तो आप सब लोग सपोर्ट करें ना, थोड़ा सा जो मेहनत की उसी को सपोर्ट। अगर आप थोड़ा सा मेहनत सपोर्ट देंगे, हम और मेहनत करेंगे, और सपोर्ट करेंगे और मेहनत, तो ये ज़रूरी होता है ना। चलिए ठीक है, जैसे भी आपकी इच्छा, कोशिश करते रहिए।